अरे बियार, लोगों को पूरो पूरो घर चले गए हैं, रोड चोड़ी करन होने में, इसी वज़े से इहां की पब्लिक बहुती परेसान है, इसी को जिसे गरीब लोग है, उनको ठीक से जिसे लेबरी करने वाले हैं, तो उनको इस टाइम कोई कूशता नहीं है, दम परेसान हो गई है जनता यहां की, इसी वज़े बस यही कारण है, यहां बिज़े पिहां पे हारी है, तो भी यहां तोड़ाई पड़ाई होई, कोई हाल चाल ही नहीं लेने आया, क्यों आपका मकान टूट रहा है, क्या मौज़ा मिलेगा, कुछ होगा या नहीं होगा, इ देखी राजनीत का दोर है, इसमें हम और आप कुछ नहीं के सकते, जैसे कि अध्या में बहुत सारी इसू है, कि लोगों में आक्रोष रहा, जैसे कि आपने देखा हो चोहणी करण हुआ, बैपार मंडल भी नाराज हुआ, संत महांत भी नाराज हुए, तो इस राजनीत मे बहुत से हमारे यहां के बैपारी मंडल के लोगों ने बहुत कुछ कहा, लोगों से कोई सुनवाई नहीं हुई उनकी, उसी का आक्रोष है कि इसमें राजनीताना बीजेपी ने हलागी काम भी बहुत अच्छे-च्छे किया यहां पर, आपने देखा होगा 500 बर्स पुरान यह मुद्दा था वो बीजेपी ने ही खतम किया है, आपके यहां इंटरनेशनल एरपोर्ट बन गया, रेलवे स्टेशन हो गया, रास्ता एत्ते अच्छे-च्छी बन गई है, सर्जू का नवीनी करण हो गया, पता नहीं राजनीत में कौन किसका दोस्त है, कौन किसका डालत हुआ। शाहिद भगवान राम की इच्छा थे। अचनीत मेरा स्सक्षा क्राइबिक यहां के रहने वाले हैं, नागरिक हैं, इनको अस्ति धाय हो रही है, और इनका रोज़ के प्रतित, बेवहर होता था यहां के रहने वाले आपके वाले, आम पबलिक की वज़ा से साहर यह जो क्रोध था यह आलाजिकारियों को प्रती जो भरता हो था यह बीजेपी के ऊपर जाकर के गाजगिरी इसके व्यापारी बंदू भी नाराज थे बीजेपी से चाउनी करण का मुअफजा नहीं सही से दिया गया कई तरीके की परशानिया यहां पब्लिक को होती थ यह जितना कुछ कर सकती थी उतना सब कुछ उसने किया रही बात हार जीत की तो अध्या धाम के बाहर वाह छेत्रों में जो दिहाती दिहात का जो छेत्र था जो ग्रामेड अंचल था ग्रामेड इलागा था उस शेत्रों के लोग ज्यादा रुष्ट लगे और नाराज पड़ा उसके साथ साथ बेहत सर्मनाक है कि श्री अवद धाम में जिस भारतिय जंता पार्टी ने हमारे पांसो वर्से काले तिहास को जल्भविष के रूप में परिवर्तित किया अध्या को नया आयाम दिया अध्रणिय मुख्यमंत्रियोगी आधित राथ जिने राम की पैड़ी पर्भव दीपोस्थों के माध्यम से अध्या की सड़कों को बढ़िया शुंदर बना करके एप्या पारइओं стран पैड़ी नाराराज थे इस बात कि कश्ट सब के मन में था लेकिन उसके साथ ब्यापारियों को ब्यापार की अच्छी दिशा भारती जंता पार्टी किनाती मिली उसको ब्यापारी गण भूल गया ऐसा नहीं होना चाहिए और यह बहुत दुखद है कि अवद्धाम में एध्या में हमारे रामलला का जिन्होंने भविध्य विवंद्र निर्मान कराया ऐसे में उनको प्राजित होना पड़ा यह हम सब के लिए हिंदु जन्मानस के लिए सर्मनाक है हम लोगों के लिए चिंता का विशा है चिंतन किया जाएगा लेकिन सरकार भारती जंता पार्टी की बन रही है चार प्रदेशों में सवा से भाज्वा जीती है और अन बेदान सवा हमें बहुत को आर मिली है अब उसके बहुत से कहा होते हैं उतार चड़ाओ जीवन का क्रॉम है हार और जीत ही जीवन का क्रम है अगर आज हा रहे हैं तो कल जीतेंगे तो यहां की जंता ने बहुत दिया अजुज्ज्य बिचार करें कि संक्षन की कमी रही या जो जन प्रदिदी बिधायक थे उनसे जनता नाराज रही उसका रिष्ण हुआ बहुत कारण होते हैं आरजीत के जिस्ते की जाती समीकर्ण की उपर चुनाव होता है उसको नजन दाज किया भाज़पा ने और कुछ मुझे लगता है जाधा आत्म विश्वास भाज़पा में हो गया वो भी एक हर करण में सकता है इसने इमानदारी से कार करता लगता था पहले इस चुनाव मुझे वो लगता नहीं दिखाई पड़ा तो गर्मी का मौसम भी इसका वो रहा क्योंकि भाज़पा का करत सिपका बोटर जो है मध्यम बर्गी है और उसने गर्मी कारण कुछ मध Donc कम हुआ does की यह मतलब अत्म कि नरे और यह सच है कि भाज़पा के आने के अभाद ही अयुद्या का विकास भत रेकिन इस बातका घमंड कुछ नेता लोगों में हो गया अभिपाद्ब नेंस आयुद्या नगरी है मर्यादा पुरुषूत्म भगवान राम की अखंड कोटी ब्रम्हांड नयक राजा राम कहा जाता हूँ उनके आगे रामड जैसे प्रकांड पंडित का घमंड नहीं चला तो बीजेपी का घमंड क्या चलेगा उनको ये घमंड था कि वो राम को लाएं जबकि राम इस संसार के रचैता को लाने का साहस और दुसाहस कोई कर नहीं सकता ये घमंड उनको ले डूपा